Hi guys, welcome back to my YT channel again यहाँ पर बात होगी तीन चिपसेट के बारे में जो कि लोवर मीड रेंज सेगमेंट के लिए यूज किये जा रहे है मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर Mediatek के तरफ से Helios G70 की जो कि Mediatek के तरफ से अभी एक लेटिस्ट एडिशन है जो कि इस्पेशली लोवर मीड रेंज सेगमेंट के लिए लाया गिया है बिसीकली तैवन बेस्ट कमपनी Mediatek ने अपने गेमिंग लवर को ध्यान में रखते हुए लेकिन इसके बारे में हम लोग अलग वीडियो में बात करेंगे जहां तक Mediatek Helios G70 की बात है तो इसको आपने Realme C3 में भी देखा था और Infinix Note 7 में भी आपको यही चिपसेट देखने को मिला था तो मतलब यही है कि काफी powerful चिपसेट है अगर स्पिसिफिकेशन की बात करते है तो और दुसरी तरफ Mediatek के तरफ से एक और चिपसेट आता है Helio P22 इसके भी comparison करेंगे हम लोग Qualcomm Snapdragon 439 और Qualcomm Snapdragon 450 के साथ में है मतलब चार चिपसेट को यहां पर हम लोग comparison करने वाले है वीडियो काफी interesting होने वाली यह ज्यादा वीडियो लंबा नहीं करते है जल्दी से वीडियो को start करते है so you are watching my YouTube channel Tech Experiment India चली जानते कुछ बढ़िया guys यहां पर हम लोग सबसे पहले fabric comparison process की बात कर लेते हैं यहां पर Mediatek Helio G70 आपको 12NM fabric comparison process पे बना हुआ मिल जाता है CPू के अगर उर्लड बात कर लेते हैं तो Mediatek Helio G70 में आपको Octacore CPU देखने को मिल जाता है इसमें आपको 2 Corps मिल जाते है, cortex A75 के, जिसकी Clock Speed आपको 2.0 GHz की देखने को मिल जाते है यहाँ पे आपको 8 core मिलते है, golden Cortex A53 के जिसकी clock speed आपको 2.0 Gigahertz के देखने को मिल जाती है बात कर लेते हैं यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 439 की, तो यहाँ पे भी आपको 8 core CPU देखने को मिल जाता है बात कर लेते है Qualcomm Snapdragon 450 की, तो यहाँ पे भी आपको Octa-Core CPU देखने को मिल जाता है, इसमें आपको 8-Core मिल जाते है, Cortex A56 के Clock Speed आपको 1.8 GHz की देखने को मिल जाती है GPU की बात कर लेते हैं, यहाँ पे तो Mediatek Helio G70 में आपको Mali G52-2EMC2 GPU देखने को मिल जाता है, Mediatek Helio P22 में आपको IMG PowerVR GE8320 GPU देखने को मिल जाता है, Qualcomm 439 में आपको Adreno 505 GPU देखने को मिल जाता है, और Snapdragon 450 में Adreno 506 देखने को मिल जाता है अब हम लोग RAM support की बात कर लेते हैं, तो Mediatek Helio G70 में आपको LPDDR4X का support देखने को मिल जाता है, Mediatek Helio P22 में आपको LPDDR4X का support देखने को मिल जाता है, Qualcomm Snapdragon 439 और Qualcomm Snapdragon 450 में आपको LPDDR3 का support देखने को मिल जाता है अब यहां तक storage support की बात कर लेते हैं, तो यहां पे आपको EMMC 5.1 UFS 2.1 का support है, Mediatek Helio G70 में देखने को मिल जाता है Mediatek Helio P22 में आपको HD Plus का support देखने को मिल जाता है, और बाकी के जो Snapdragon के दो chipset है, उसमें भी आपको Full HD Plus display का support मिल जाएगा Camera support की अगर हम लोग बात कर लेते हो, तो यहां पे Mediatek Helio G70 में आपको Single Camera 48MP का support मिल जाएगा अगर Dual Camera की बात कर तो यहां पे 16 Plus 16MP का Dual Camera support मिल जाता है बात कर लेते हैं, Mediatek Helio P22 के तो यहां पे आपको 21MP का Single Camera support मिल जाता है, साथ में 13 Plus 8MP का Dual Camera का support मिल जाता है Snapdragon 439 की जान तक बात है तो यहाँ पे आपको 21MP के सिंगल केमरा का सपोर्ट मिल जाता है साथ में 8 प्लस 8MP का डूल केमरा का सपोर्ट मिल जाता है अभी बात कर लेते हैं Snapdragon 450 की तो यहाँ पे आपको 24MP का सिंगल केमरा सपोर्ट मिलता है साथ में 13 प्लस 13 MP के dual camera का support मिल जाएगा LTE modem के अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे मिटेटे खिलिए हो G70 में आपको मिल जाता है LTE CAT 7DL obliq CAT 13UL यहाँ पर आपको downloading के speed 300 Mbps की मिलती है और upload speed 1500 Mbps की देखने को मिल जाती है बात कर लेते uh midiatic halo P22 की तो यहाँ पे आपको LTE CAT 7DL obliq CAT 13UL देखने को मिल जाता है है यहाँ पे DOWNLOADING के speed आपको 300 Mbps की मिलती है और upload speed 300 Mbps की देखने को मिलती है मतलब midiatic halo G70 और midiatic halo P22 में आपको same downloading KasCon 439 की तो यहाँ पेखको Snapdragon के तरप से X6 modem देखने को मिल जाता है जिसकी downloading speed आपको 1500 Mbps की मिलती है और upload speed 75 Mbps की देखने को मिल जाती है Qualcomm is still for 450 में आपको downloading speed मिल जाती है 300 Mbps की और upload speed 1500 Mbps की मिल जाती है 7 में जो modem मिलता है आपको Snapdragon के तरप से X9 मिलता है अब यहाँ पर हम लोगग वीडियो support की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 2K Video recording आपको 30 Mbps पर देखने को मिल जाएगी 1080p recording आपको 60 Mbps बात कर लेते हैं मिरे खिलियो P22 की तो यहाँ पर आपको 1080p की recording 30 Mbps पर देखने को मिल जाएगी चार्जिंग सपोर्ट के अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे आपको Midiate Kilo G70 में Pump Express करके एक चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है Midiate Kilo P22 में भी आपको यही सेम Pump Express करके चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है बात कर लेते हैं Midiate Qualcomm Snapdragon 439 और Qualcomm Snapdragon 450 के तो यहाँ पे आपको Quick Charge 3.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा Geekbench Score के अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो यहाँ पे Midiate Kilo G70 का Geekbench Score है हमें यहाँ फिलाल पता नहीं है बात कर लेते हैं Midiate Kilo P22 के तो यहाँ पे इसके Single Core का स्कोर रहा जबकि Multicore का score रहा 3991, N22 scores की बात कर लेते हैं तो आप इमिड़ाटे खिलियो G70 की N22 score रहा 194170, जबकि यहाँ पर बात कर लेते मिड़ाटे खिलियो P22 की तो यहाँ पर आपको 76852 का score देखने को मिल जाता है, बात कर लेते हैं Snapdragon 439 की तो यहाँ पर आपको 80855 का N22 score देखने को मिलता है, और बात कर लेते हैं Qualcomm Snapdragon 450 की तो यहाँ पर आपको 73851 का N22 score देखने को मिलता है, गाइस यहाँ पर हम लोग सबसे पहले CPU and GPU performance के बारे में discuss कर लेते हैं, तो यहाँ पर undoubtably MediaTekhilo G70 अपने core configuration के कारण में winner होता है, यहाँ पर दूसरा reason यह भी है कि बाकी क्यों तो तीन chipsets है, MediaTekhilo P22, Snapdragon के तरफ से जो दो chipset आते है, 439 और 450, यह दोनों ही, तीनों ही chipset जो है, वो दो साल पुराने हो चुके है, तो यह भी एक बहुत बड़ा reason है, गाइस यहाँ पर fabric creation process के अगर हम लोग बात करते हैं, तो जो तीन chipsets है, MediaTekhilo P22, G70 और Snapdragon 439, यह तीनों ही 12NM fabric creation process पे बने हुए मिलते हैं, बाकि जो एक chipset है, यह Snapdragon 450, वो अपने 14NM fabric creation process पे बना हुआ मिलता है, तो मतलब इसकी जो power efficiency है, वो बाकि तीन chipset के मामले में कम जोर है, यहाँ पर GPU performance के अगर हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पर MediaTekhilo G70 में आपको Mali G52 GPU देखने को मिल जाता है, जो की एक latest GPU है, और PowerVR GPU से काफी better लगता है, बात कर लेते हैं, Adreno 505 और Adreno 506 के तो यह दोनों ही GPU है, आपस में equal है, लेकिन Mali G52 के सामने यह दोनों ही GPU टिक नहीं पाते, इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि Snapdragon की chipset में आपको better optimization देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर एक बात यह भी ध्यान रखना चाहिए, कि Mediatek के जो chipsets आरे, खासकर G-Line of All जो chipsets आरे, उसमें आपको better improvement देखने को मिल रहा है, मतलब company इसी बात पर focus कर रही है, guys यहाँ पर हम लोग connectivity की जातक बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर चारोई chipset में आपको basic demand होती connectivity की आपको देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ अगर हम लोग बात करते हैं, internet speed की, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा internet speed आपको Mediatek के दो chipsets प्रोवाइड कर रहे हैं, यहाँ पर आपको 300 Mbps की downloading speed मिलती, जो बाखी के जो दो snapdragon के chipsets है, उसमें आपको internet speed काफी slow देखने को मिल जाती है, तो इस मामले में अगर हम लोग बात करते हैं, तो मामले में मतलब अगर internet speed की बात करते हैं, तो बैटर है, अगर हम लोग बात कर लेतें, optics की, Mediatek Helio G70 में आपको 48MP का single camera support देखने को मिल जाता है, मतलब Mediatek Helio seems to be winner, क्यूंकि lower mid range segment में 48MP का single camera support मिलना काफी rare चीजे, इन terms of display आपको 3 chipset में full HD plus display का support मिल जाता है, Mediatek Helio G70, उसके बाद में Snapdragon 439 and Snapdragon 450, तीनों में आपको full HD plus display का support मिल जाता है, लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं, display और camera दोनों के, तो यहाँ पे Mediatek Helio G70 winner होता है, गाइस हम लोग अभी final conclusion पे आ जाते हैं, यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं, कि आखिरकार इन 4 chipset में से कौन से chipset better होगा, तो यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ Mediatek की chipset की, तो यहाँ पे Mediatek अपने chipset उसके काफी लदा focus कर रहा है, खासकर lower mid-range segment वाले chipset उस पे focus कर रहा है, साथ ही साथ mid-range segment वाले chipset में भी यह focus कर रहा है, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है lower mid-range segment वाले chipset की, यहाँ पे इन 4 chipset में अगर मैं एक chipset को चुनना चाहो तो Mediatek के तरप से Helio G70 chipset को में यहाँ पे choose करूँगा, क्योंकि इसका gaming performance भी काफी बढ़िया है, GPU भी यहाँ पे सांदर देखने को मिल जाता है, जो कि एक नया GPU है, Mali G52, यह था 4 chipset का comparison, यह 4 chipset आपको lower mid-range segment वाले smart phone में देखने को बिल जाएंगे, आपका क्या opinion इन 4 chipset में से कांचा chipset आपकी हिसाब से better है, comment box पर comment करके आप बता सकते हैं, और अगर इस वीडियो को आपने like किया है, तो please like button पर press करके मुझे भी बता दे कि आपने इस वीडियो को like किया है, अगर आपको ये वीडियो पसंद नहीं भी आई होगी, तो आप dislike भी कर सकते हैं, और मुझे बाता सकते हैं कि क्या कमी है आखिरकार इस वीडियो क्या, So guys, मैं एक और बार request करना चाहूँगो, कि अगर आपने भेरी चनल को subscribe नहीं कि, तो subscribe कर देजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको daily basis पर आपको देखने को मिलने वाली है, मतलब comparison वीडियो तो इसमें आपको भर भर के देखने को मिल जाएगी, तो अगर आप interested हो इस चैनल के साप में, तो subscribe बटन को प्रेस कर देजिए, और all की notification पर प्रेस कर दो, आतला bell आइकन को प्रेस कर दो, फिलाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक की भी बाई